वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर पति कोर्ट में पत्नी को अपने साथ रखने से मना कर दे तो क्या प्रभाव इसमें केस पर पड़ेगा। बहुत से पति अपनी पत्नियों से परेशान रहते हैं और इस हद तक परेशान हो जाते हैं कि पत्नी पर बहुत बड़ा गुस्सा होता है, क्योंकि आजकल पत्नियां लॉ का मिसयूज़ करके पति पर झूठा केस करती हैं। पति का इस सिचुएशन में यही हाल होता है कि मुझे पत्नी को साथ में नहीं रखना है। ऐसे में मामले दो तरह के होते हैं। एक वो जब पति ने सचमुच अपनी पत्नी के साथ गलत किया है, फिर भी पत्नी अपने पति के साथ रहना चाहती है, और पति अगर अपनी पत्नी को नहीं रखना चाहते तो इसका नेगेटिव प्रभाव पति के केस पर पड़ेगा। इससे ये क्लियर होगा कि पति गलत है, वो जानबूझकर अपनी पत्नी को नहीं रखना चाहता, तो ऐसे में केस में पत्नी को फ़ायदा मिलेगा। अगली बात इसमें ये आती है कि पत्नी गलत है और वो अपने पति को हद से ज़्यादा परेशान करती है और पति के माता-पिता या रिश्तेदारों को उसने परेशान करके रखा है। अगर इन सब चीज़ों के एविडेंस पति के पास में हैं और फिर पत्नी कोर्ट में बोलती है कि मुझे अपने पति के साथ रहना है, और अगर पति को अपनी पत्नी के साथ नहीं रहना तो ऐसी सिचुएशन में पति के केस में कोई भी गलत प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर पति कोर्ट में पत्नी के सभी एविडेंस को दिखाए, जिससे ये पता चल सके कि पत्नी के द्वारा पति और ससुराल पक्ष को किस तरह से परेशान किया जा रहा है। और अगर पत्नी की कोई गलती नहीं है फिर भी पति पत्नी को अपने साथ रखने से मना करता है तो मेंटेनेंस के केस पर प्रभाव पड़ेगा। पत्नी जो मेंटेनेंस की मांग कर रही है तो पति पर एलुमनी की भारी रकम लग सकती है और पत्नी का रहने का खर्चा, खाने पीने का खर्चा पति पर थोप दिया जाएगा। कोर्ट के ऑर्डर होने के बाद भी पति अगर अपनी पत्नी को खर्चा नहीं देता तो समय-समय पर उसे जेल भी जाना पड़ सकता है, या फिर पति की प्रॉपर्टी से पत्नी को मेंटेनेंस या एलुमनी मिल सकता है। कोर्ट पति पर कभी भी ज़बरदस्ती नहीं करेगी पत्नी को रखने के लिए, लेकिन पति को ये भारी नुकसान हो सकता है। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।